नमस्कार मित्रों, डिज़ायर पॉइंट चैनल के एक नए वीडियो लेक्चर में मैं हूं अमित दुबे और आज के इस वीडियो लेक्चर से हम class 10th english के लिए नया सत्र शुरू कर रहे हैं। और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम class 10th english के first chapter A Letter to God का अध्ययन करेंगे, जिसके लेखक हैं g l fuentes। इस वीडियो लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे एक छोटा सा प्रॉमिस करता हूं कि जब ये वीडियो लेक्चर कंप्लीट होगा तो आपके लिए ये चैप्टर धुआं होने वाला है। यानी आज के इस वीडियो लेक्चर में इस चैप्टर को मैं बहुत ही सरल और आसान शब्दों में आपको पढ़ाने वाला हूं और आज के बाद ये चैप्टर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा। चलिए सबसे पहले बात करते हैं चैप्टर के नाम की। तो चैप्टर का नाम है आ लेटर। आ का मतलब होता है एक, लेटर का मतलब होता है पत्र। तो एक पत्र टू गॉड, गॉड मतलब होता है भगवान या फिर परमात्मा। तो भगवान के लिए अ लेटर एक पत्र। ये एक किसान की कहानी है और ये कहानी आपको विश्वास करना सिखाती है। चलिए अपनी कहानी पर चलते हैं और आप देखेंगे कि ये कहानी कैसे आपको एक बहुत बड़ी सीख देती है। तो हमारी कहानी यहाँ से शुरू होती है, ठीक है। चलिए क्या कहते हैं कि द हाउस, हाउस का मतलब होता है घर, दा लगा है यानी कोई विशेष घर, यानी वह घर, ठीक है। तो द हाउस वह घर, जिस घर की बात हो रही है उसके बारे में आगे बताया जाता है कि द ओनली वन, ओनली मतलब केवल वन, एक था, अकेला था। इन द एंटायर, एंटायर का मतलब होता है संपूर्ण, वैली का मतलब होता है घाटी। उस संपूर्ण घाटी में ओनली वन अकेला था। द हाउस वह घर, उस संपूर्ण घाटी में ओनली वन अकेला था। सेट ऑन, सेट ऑन का मतलब होता है स्थित था या फिर बना हुआ था। द क्रिस्ट, क्रिस्ट का मतलब होता है चोटी। ऑफ लो, लो मतलब होता है छोटी, हिल मतलब पहाड़ी, आ मतलब एक, एक छोटी पहाड़ी की क्रिस्ट चोटी पर सेट ऑन स्थित था, ठीक है। तो वह घर उस संपूर्ण घाटी में अकेला था और एक छोटी पहाड़ी की चोटी पर स्थित था। फ्रॉम दिस हाइट, फ्रॉम का मतलब होता है से, दिस मतलब इस, हाइट मतलब ऊंचाई से, इस ऊंचाई से, किस ऊंचाई से, उस छोटी पहाड़ी की ऊंचाई से। तो इस ऊंचाई से वन कोई भी व्यक्ति, कुड सी, सी मतलब होता है देखना, तो देख सकता था द रिवर नदी को, एंड द फील्ड और खेतों को, ऑफ राइप, राइप का मतलब होता है पकी हुई, कॉर्न, कॉर्न का मतलब होता है मकई, जिसका आप पॉपकॉर्न खाते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने लिख दिया है मकई, ठीक है। तो राइप कॉर्न यानी पकी हुई मकई के फील्ड, खेतों को देख सकता था। Dotted with the flowers, flowers dotted थे, जिन पर फूल लगे हुए थे, जिन पर लगे हुए फूल दैट ऑलवेज, जो हमेशा प्रॉमिस्ड, वादा करते थे, जिन पर लगे हुए फूल हमेशा वादा करते थे। किस चीज़ का वादा करते थे? अ गुड हार्वेस्ट, हार्वेस्ट मतलब होता है फसल, गुड मतलब अच्छी, आ मतलब एक, एक अच्छी फसल का हमेशा वादा करते थे। आप ध्यान से समझेंगे, आपके मन में हो सकता है शंका हो रही हो कि जब फसल पक गई थी तो उस पर फूल कैसे लगे थे? फसल पक जाए तो फिर उसकी तो कटाई की जाती है। तो फस, फसल के पकने का मतलब ये है, जब किसान कहता है कि मेरी फसल पक गई है, तो इसका मतलब एक ये भी होता है कि इस साल फसल अच्छी हुई है, ठीक है। तो हमेशा पकने का मतलब यही नहीं होता कि फसल पक गई है इसकी कटाई कर लो। फसल पकने का मतलब ये भी होता है कि फसल पक गई है अर्थात फसल अच्छी हुई है, अब इसमें थोड़ी सी खाद डाल दी जाए तो फसल और अच्छी हो जाएगी, या फिर इस फसल की थोड़ी सी सिंचाई कर दी जाए तो और अच्छी हो जाएगी, ठीक है। तो अब इस राइप को आप साइलेंट कर देंगे, आप सीधा सीधा ऐसे पढ़ लेंगे कि इस ऊंचाई से कोई भी व्यक्ति नदी को देख सकता था और मकई के खेतों को देख सकता था, जिन पर लगे हुए फूल हमेशा एक अच्छी फसल का वादा करते थे, ठीक है। तो मकई की जो फसल थी उस पर फूल लगे थे। आप सबने अगर मकई के खेतों को देखा हो तो मकई जो होती है वो फूलों के रूप में ही होती है, ठीक है। चलिए, तो ये बात एकदम क्लियर हो गई कि इस ऊंचाई से कोई भी व्यक्ति नदी को देख सकता था और पके हुए मकई के खेतों को देख सकता था, जिन पर लगे हुए फूल हमेशा एक अच्छी फसल का वादा करते थे। द ओनली थिंग, केवल एक चीज, द अर्थ पृथ्वी को नीडेड आवश्यकता थी। तो पृथ्वी को अर्थात धरती को केवल एक चीज की आवश्यकता थी, वाज अ डाउनपोर। डाउनपोर मतलब होता है बरसात। तो पृथ्वी को केवल बरसात की आवश्यकता थी और अथवा एटलीस्ट कम से कम अ शावर, एक थोड़ी सी बूंदाबांदी की आवश्यकता थी, ठीक है। बूंदाबांदी कह सकते हैं, बौछार कह सकते हैं, जो सुंदर लगे आप वो कह सकते हैं। तो पृथ्वी को केवल बरसात की या फिर कम से कम एक बौछार की आवश्यकता थी, अर्थात थोड़ी सी बरसात हो जाती तो ये फसल और ज़्यादा अच्छी हो जाती, ठीक है। Throughout the morning, throughout the morning की हिंदी होती है सारी सुबह। तो सारी सुबह लैंचो, लैंचो आपकी कहानी का हीरो है, ठीक है, और इसका कैरेक्टर स्केच भी हर बार आता है, ठीक है। हमारा जो पीडीएफ है उसमें आपको कैरेक्टर स्केच मिल जाएगा, ठीक है। पीडीएफ सारी चीज़ें आपको ऐप पर मिल जाएंगी। पीडीएफ वगैरह प्राप्त कैसे करना है वो आपको इस वीडियो के एकदम लास्ट में मैं बता दूंगा, ठीक है, टेंशन मत लीजिए। कैरेक्टर स्केच याद कर लीजिएगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट होता है बोर्ड एग्जाम के लिए। तो थ्रू आउट द मॉर्निंग सारी सुबह लैंचो, लैंचो हु जो न्यू जानता था हिज फील्ड अपने खेतों को इंटीमेटली बहुत अच्छी तरह से, जो अपने खेतों को बहुत अच्छी तरह से जानता था, हैड डन नथिंग उसने कुछ भी नहीं किया, एल्स नथिंग एल्स यानी कुछ भी नहीं किया था, बट सी सिवाय देखने के द स्काई आसमान को, उसने आसमान की ओर देखते रहने के अलावा कुछ भी नहीं किया था। Toward the north east, north east उत्तर पूर्व दिशा में, ठीक है। तो सारी सुबह लैंचो जो अपने खेतों को बहुत अच्छी तरह से जानता था, उसने उत्तर पूर्व दिशा में आसमान को देखते रहने के सिवाय कुछ भी नहीं किया था। क्लियर हो गया? आगे चलेंगे। कोई डाउट है वीडियो को पॉज करिए, यहाँ से लेकर यहाँ तक रिवीजन करिए, फिर आगे चलिए, ठीक है। मैं आगे चल रहा हूँ। नाउ अब वी आर रियली हमें वास्तव में गोइंग टू गेट मिलने वाला है सम वाटर कुछ पानी, वुमेन महिला या फिर औरत। वो अपनी जीवन संगिनी अर्थात अपनी पत्नी से कह रहा है कि औरत, now we are really going to get some water, अब हमें वास्तव में कुछ पानी मिलने वाला है। द वुमेन वह महिला, हु वाज प्रिपेयरिंग जो प्रिपेयर कर रही थी, जो बना रही थी सपर, जो रात का खाना तैयार कर रही थी, वह महिला जो रात का खाना तैयार कर रही थी, रिप्लाइड उत्तर देती है, यस हाँ, गॉड विलिंग यदि भगवान ने चाहा तो। भाई हमारी इच्छा से तो हम बरसात नहीं करवा सकते, लेकिन अगर भगवान ने चाहा तो यस हाँ। The older boys, older boys बड़े लड़के, वर वर्किंग काम कर रहे थे इन द फील्ड खेतों में, बड़े लड़के खेतों में काम कर रहे थे। वाइल जबकि द स्मॉलर वंस छोटे लड़के वर प्लेइंग खेल रहे थे नियर द हाउस घर के पास, जबकि छोटे लड़के घर के पास खेल रहे थे। अंटिल तब तक जब तक कि द वुमेन उस महिला ने called to them all, them all उन सभी को कॉल्ड नहीं बुलाया।
तब तक जब तक कि उस महिला ने उन सभी को नहीं बुलाया। कम फॉर डिनर, डिनर के लिए आ जाओ, खाने के लिए आ जाओ। It was during the meal, it was during, during का मतलब होता है के दौरान, द मील, मील मतलब होता है भोजन, तो भोजन के दौरान या फिर खाने के समय या फिर खाने के दौरान। दैट जस्ट एज, जैसा कि, रिवीजन कर लीजिएगा एक बार इसको कि अब हमें वास्तव में कुछ पानी मिलने वाला है। महिला, वह महिला जो रात्रि का भोजन तैयार कर रही थी उत्तर देती है, हाँ अगर परमात्मा ने चाहा तो। बड़े लड़के खेतों में काम कर रहे थे जबकि छोटे लड़के घर के पास खेल रहे थे। तब तक जब तक कि उस महिला ने उन सभी को नहीं बुलाया, भोजन के लिए आ जाओ। It was during the meal, भोजन के दौरान, दैट जस्ट एज, जैसा कि, Lencho, Lencho had predicted, predict मतलब होता है भविष्यवाणी करना, तो जैसा कि लेंचो ने भविष्यवाणी की थी, तो भोजन के दौरान जैसी कि लेंचो ने भविष्यवाणी की थी, लेंचो ने क्या भविष्यवाणी की थी कि बरसात होने वाली है ना, तो वही चीज़। बिग ड्रॉप्स, बड़ी बड़ी बूंदें, ऑफ रेन, बरसात की, बरसात की बड़ी बड़ी बूंदें बिगिन टू फॉल, गिरना शुरू हो गई। ऐसे भी कह सकते हैं कि बरसात की बड़ी बड़ी बूंदों का गिरना शुरू हो गया, या फिर ऐसे भी कह सकते हैं कि बरसात होनी शुरू हो गई, जैसा आपको सुंदर लगे, ठीक है। In the north east, north east उत्तर पूर्व दिशा में, ह्यूग बड़े बड़े, माउंटेन्स पहाड़, ऑफ क्लाउड्स बादलों के, उत्तर पूर्व दिशा में बादलों के बड़े बड़े पहाड़ कुड बी सीन दिख रहे थे, अप्रोचिंग आते हुए। उत्तर पूर्व दिशा में बादलों के बड़े बड़े पहाड़ आते हुए दिख रहे थे। द एयर हवा वाज फ्रेश ताजी थी, एंड स्वीट और मधुर थी, हवा ताजी थी और मधुर थी। द मैन वह व्यक्ति वेंट आउट, द मैन लगा है लेंचो के लिए, ठीक है, तो द मैन वह व्यक्ति वेंट आउट बाहर गया। For no other reason, no other reason यानी कोई और कारण नहीं था, देन बल्कि वो क्या कारण था जिसकी वजह से वो बाहर गया, टू हैव महसूस करने के लिए, प्लीजर आनंद को, ऑफ फीलिंग, फील मतलब महसूस करना, प्लीजर मतलब आनंद, तो have the pleasure of feeling आनंद को महसूस करने के लिए, द रेन बरसात के या फिर वर्षा के, वर्षा के आनंद को, प्लीजर को फील करने के लिए, महसूस करने के लिए द मैन वेंट आउट वह व्यक्ति बाहर गया, द रेन बरसात के, ऑन हिज बॉडी अपने शरीर पर। ध्यान से समझ लीजिए इसको कि वह व्यक्ति अपने शरीर पर वर्षा के आनंद को महसूस करने के लिए वेंट आउट बाहर गया। ठीक है, अब यहाँ पर लिखा है नो अदर रीज़न, इसका सीधा सीधा मतलब है कि कोई और कारण नहीं था। ठीक है, तो ये बात आप जानते रहिए, इसको जोड़ने की ज़रूरत नहीं है। ये सेंटेंस की हिंदी ही इतनी होगी कि वह व्यक्ति अपने शरीर पर वर्षा के आनंद को महसूस करने के लिए वेंट आउट बाहर गया। ठीक है, एंड व्हेन और जब ही रिटर्न वह वापस लौटा, और जब वह वापस लौटा ही एक्सक्लेम तो उसने कहा, दीज ये आर नॉट रेन ड्रॉप्स, ये रेन ड्रॉप्स नहीं है, ये वर्षा की बूंदें नहीं हैं। Falling from the sky, falling जो गिर रही फ्रॉम द स्काई आसमान से, ये जो आसमान से गिर रही हैं ये वर्षा की बूंदें नहीं हैं, अर्थात ये पानी की बूंदें नहीं हैं। रेन ड्रॉप्स वर्षा की बूंद कह सकते हैं या फिर पानी की बूंद कह सकते हैं, जैसा आपको सुंदर लगे आप कह सकते हैं। ठीक है, तो these aren't rain drops falling from the sky, ये आसमान से जो गिर रही हैं ये पानी की बूंदें नहीं हैं। ऐसे कहिए कि ये आसमान से गिरती हुई वर्षा की बूंदें नहीं हैं। दे आर न्यू, ये न्यू नए कॉइन्स सिक्के हैं, ये नए सिक्के हैं। द बिग ड्रॉप्स, बड़ी वाली बूंदें, आर टेन सेंट, दस सेंट के पीसेस सिक्के हैं। बड़ी वाली बूंदें दस सेंट के सिक्के हैं। अब सेंट क्या है, जैसे हमारे यहाँ पे रुपया चलता है, अमेरिका में सेंट चलता है। ठीक है, अलग-अलग देशों में अलग-अलग मुद्रा होती है, अलग-अलग मुद्रा के नाम होते हैं। जब आप बड़े होंगे तो ये चीज़ें आप पढ़ेंगे। ठीक है, दे आर न्यू कॉइन्स, ये नए सिक्के हैं। द बिग ड्रॉप्स, बड़ी बूंदे, आर टेन सेंट पीसेस, दस सेंट के सिक्के हैं। एंड द लिटिल वंस, और छोटी बूंदें, आर फाइव, पाँच सेंट के सिक्के हैं। उसने इन बरसात की बूंदों को सिक्का क्यों कहा? क्योंकि अब बरसात हो रही है तो फसल और अच्छी होगी और इस अच्छी फसल को बेचकर वो खूब पैसे कमाएगा, इसीलिए वो इन बरसात की बूंदों की तुलना सिक्कों से कर रहा है। विथ अ सेटिस्फाइड, एक सेटिस्फाइड, एक संतुष्टिपूर्ण एक्सप्रेशन, भाव के साथ, एक संतुष्टिपूर्ण भाव के साथ ही उसने रिगार्डेड देखा द फील्ड, खेतों को। उसने अपने खेतों को देखा। Of ripe corn, ripe corn, अब आप राइप का मतलब जानते हैं, पका हुआ। अब आप इस राइप को साइलेंट कर दीजिए, आप सीधा सीधा कॉर्न पढ़िए तो ये हो जाएगा मकई के खेतों को देखा। तो आप इसको ऐसे कह सकते हैं कि एक संतुष्टिपूर्ण भावना के साथ उसने अपने खेतों में मकई की फसल को देखा। ठीक है, विथ इट्स फ्लावर, तो मकई की फसल पर फूल भी लगे थे, तो आप इसको ऐसे जोड़ सकते हैं कि एक संतुष्टिपूर्ण भावना के साथ उसने अपने खेतों में मकई की फसल पर लगे हुए फूलों को देखा।
क्लियर हो गया, सुंदर तरीके से जुड़ गया पूरा, कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ड्रैप्ड, ड्रैप मतलब लिपटे हुए थे, ये लिपटे हुए थे इन अ कर्टन चादर में, ऑफ रेन बरसात की, ये वर्षा के चादर में लिपटे हुए थे या फिर ये वर्षा के आवरण से ढके हुए थे। कहने का मतलब अगर बरसात हो रही है और आप किसी दूर की चीज़ को देखिए तो वो चीज़ आपको धुंधली दिखाई पड़ती है। क्यों? क्योंकि बीच में बारिश की बूंदें आ जाती हैं। तो वही चीज़ वो भी कह रहे हैं आपको कि ये बरसात के आवरण से ढके हुए थे या फिर ये बरसात की चादर में लिपटे हुए थे, ठीक है। तो एक संतुष्टिपूर्ण भावना के साथ उसने अपने खेतों में मकई की फसल पर लगे हुए फूलों को देखा। Draped in a curtain of rain, जो वर्षा के आवरण से ढके हुए थे। बट सडनली, लेकिन अचानक, आई स्ट्रांग, एक तेज विंड, हवा, begin to blow, begin to blow बहने लगी। लेकिन अचानक एक तेज हवा बिगिन टू ब्लो बहने लगी। And along with the rain, और बरसात के साथ साथ वेरी लार्ज, बहुत बड़े बड़े हेल स्टोन्स, ओले बिगिन टू फॉल गिरने लगे। और बरसात के साथ साथ बहुत बड़े बड़े ओले गिरने लगे। दीज ट्रूली, अब ये वास्तव में डिड रिसेंबल लग रहे थे, अब ये वास्तव में लग रहे थे न्यू नए सिल्वर कॉइन्स, चांदी के सिक्के। अब ये वास्तव में नए चांदी के सिक्कों जैसे लग रहे थे। भाई चांदी भी सफ़ेद होती है और बर्फ़ भी सफ़ेद होती है। जब आपके आस पड़ोस में कहीं पर भी जैसे बर्फ़ गिरती है बरसात के साथ, तो क्या होता है, वो बर्फ़ देखिए आप एकदम सफ़ेद होती है ना, आप उस बर्फ़ को इकट्ठा करने के लिए भीगते हुए बाहर दौड़ते हैं, ग्लास में या फिर कटोरे में उस बर्फ़ को इकट्ठा करने लगते हैं, तो वो चीज़, ठीक है। द बॉयज़, वही चीज़ जो आप करते हैं वही बच्चे भी कर रहे हैं। क्या? द बॉयज़ लड़के, एक्सपोजिंग खुलकर सामने आ गए, देमसेल्फ यानी एक्सपोजिंग देमसेल्फ यानी खुलकर भागे या फिर भीगते हुए भागे, टू द रेन बरसात में। लड़के बरसात में भीगते हुए रैन आउट बाहर दौड़े। Exposing themselves to the rain, इसकी मतलब हो जाए, इसका मतलब हो जाएगा बरसात में भीगना। रैन आउट, रैन आउट का मतलब होता है बाहर दौड़ना, रैन मतलब दौड़ना, आउट मतलब बाहर, ठीक है। तो लड़के exposing themselves to the rain बरसात में भीगते हुए रैन आउट बाहर दौड़े। टू कलेक्ट, कलेक्ट का मतलब होता है इकट्ठा करना, इकट्ठा करने के लिए द फ्रोजन इन जमे हुए पल्स मोतियों को। अब यहाँ पर उस बर्फ को मोती कहा जा रहा है, ठीक है। तो लड़के बरसात में भीगते हुए इन जमे हुए मोतियों को इकट्ठा करने के लिए बाहर दौड़े।
इट्स रियली, अब ये वास्तव में गेटिंग बैड नाउ, नाउ मतलब अब, बैड मतलब बुरा, गेटिंग मतलब हो रहा है, इट्स रियली यह वास्तव में, अब यहाँ वास्तव में गेटिंग बैड बुरा हो रहा है, अब ये वास्तव में बुरा हो रहा है। एक्सक्लेम्ड कहा द मैन उस व्यक्ति ने, कौन से व्यक्ति ने? लैंचो ने। तो उस आदमी ने कहा, आई होप मुझे उम्मीद है या फिर मुझे आशा है, इट पासेस कि ये गुजर जाएगा, क्विकली जल्दी, मुझे आशा है कि ये जल्दी ही गुजर जाएगा। इट डिड नॉट लेकिन नहीं गुजरा, पास मतलब गुजरना, क्विकली मतलब जल्दी, इट मतलब यहाँ, डिड नॉट नहीं, लेकिन यहाँ जल्दी डिड नॉट पास नहीं गुजरा, लेकिन यह जल्दी नहीं गुजरा, या फिर आप इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि यह जल्दी समाप्त नहीं हुआ। फॉर एन आवर एक घंटे तक, द हेल ओलों की रेंड बरसात होती रही, एक घंटे तक ओलों की बरसात होती रही। ऑन द हाउस घर के ऊपर, द गार्डन बगीचे में, द हिल साइड, हिल साइड मतलब होता है पहाड़ी की तलहटी, तो पहाड़ी की तलहटी में, द कॉर्न फील्ड अनाज के खेतों में, ऑन द होल वैली, और होल मतलब होता है संपूर्ण, वैली मतलब घाटी, और संपूर्ण घाटी में एक घंटे तक ओलों की बरसात घर के ऊपर, बगीचे में, पहाड़ी की तलहटी में, अनाज के खेतों में और संपूर्ण घाटी में होती रही। द फील्ड खेत वाज वाइट सफ़ेद हो गए थे, खेत सफ़ेद हो गया था, एज इफ मानो कवर्ड इसे ढक दिया गया हो, विथ साल्ट नमक से। खेत सफ़ेद हो गया था जैसे खेत नमक से ढक दिया गया हो। ऐसे भी कह सकते हैं, एज इफ का मतलब ही होता है मानो जैसे, कवर्ड विद साल्ट वह नमक से ढक दिया गया हो। खेत ऐसे सफ़ेद हो गया था जैसे नमक से ढक दिया गया हो, या फिर आप इसको ऐसे भी पढ़ सकते हैं कि द फील्ड वाज वाइट, खेत सफ़ेद हो गया था मानो जैसे कवर्ड विथ साल्ट नमक से ढक दिया गया हो। नॉट आ लीफ, लीफ मतलब होता है पत्ता, नॉट आ एक भी पत्ता, रिमेन्ड नहीं बचा था, एक भी पत्ता नहीं बचा था ऑन द ट्रीज पेड़ों पर, पेड़ों पर एक भी पत्ता नहीं बचा था। द कॉर्न फसल वाज टोटली पूरी तरह से डिस्ट्रॉयड बर्बाद हो गई थी, फसल पूरी तरह से बर्बाद हो गई थी। द फ्लावर्स फूल वर गॉन झड़ गए थे, फूल झड़ गए थे या फिर फूल गिर गए थे फ्रॉम द प्लांट्स पौधों से, पौधों से फूल गिर गए थे।
लेंचो सोल, लेंचो लिखा है, उसके बाद अपोस्ट्रॉफी यस लगा है, जिसका मतलब होता है का, की, के। तो लेंचो सोल, लेंचो की सोल, लेंचो की आत्मा वाज फिल्ड, भर गई। लेंचो की आत्मा भर गई विथ सैडनेस, उदासी से। लेंचो की आत्मा उदासी से भर गई। व्हेन द स्टॉर्म, जब तूफान हैड पास्ड, गुजर गया, या फिर जब तूफान समाप्त हुआ, ही स्टूड, तो वो खड़ा हुआ, इन द मिडल, बीच में या फिर मध्य में, ऑफ द फील्ड, अपने खेत के। तो वह अपने खेत के बीच में खड़ा हुआ, एंड सैड, और बोला, टू हिज सन्स, अपने बेटों से। तो और अपने बेटों से बोला। When the storm had passed, जब तूफान गुजर गया, he stood in the middle of the field, तो वह अपने खेत के बीच में खड़ा हुआ, and said to his sons, और अपने बेटों से बोला, अ प्लूग, एक झुंड, ऑफ लॉक्टस, टिड्डियों का। लॉक्टस देखिए, insect which fly in big swarms, ठीक है। टिड्डी आप जानते हैं, नहीं जानते तो पिताजी से पूछिए, वो आपको सुंदर तरीके से बता देंगे, ठीक है। टिड्डी की इमेज मैं स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो when the storm had passed, जब तूफान गुजर गया, he stood in the middle of the field, तो वह अपने खेत के बीच में खड़ा हुआ, and said to his sons, और अपने बेटों से बोला, अ प्लग, एक झुंड, ऑफ लॉक्टस, टिड्डियों का, टिड्डियों का एक झुंड भी वुड। ये देखिए कैसे अपने खेत के बीच में खड़ा है, ये चित्र होगा आपकी पुस्तक में, आप देख सकते हैं। हैव लेफ्ट, छोड़ देता, लेफ्ट मतलब छोड़ना, तो टिड्डियों का एक भी, टिड्डियों का एक दल भी छोड़ देता, मोर अधिक देन दिस, इससे, टिड्डियों का एक दल भी इससे अधिक छोड़ देता। द हेल्स, लेकिन ओलो ने हैज लेफ्ट छोड़ा है, नथिंग, कुछ भी नहीं, लेकिन ओलो ने कुछ भी नहीं छोड़ा है, ठीक है। तो वह उधर था plague of locusts would have left more than this, टिड्डियों का एक झुंड भी इससे ज़्यादा छोड़ देता। The hail has left nothing, लेकिन ओलो ने कुछ भी नहीं छोड़ा है। दिस ईयर, इस साल, वी विल हैव, है मतलब पास होना, तो हमारे पास नो कॉर्न, कोई फसल नहीं होगी, अर्थात इस साल हमारे पास बिल्कुल भी अनाज नहीं होगा। ऐसे भी कह सकते हैं कि इस साल हमें बिना अनाज के ही रहना पड़ेगा, जैसा आपको ठीक लगे। दैट नाइट, उस रात, सॉरी दैट नाइट वह रात, वाज अ सॉरोफुल, एक वन मतलब एक, सॉरोफुल दुख भरी, ठीक है। तो वह रात एक दुख भरी रात थी, ऐसे भी कह सकते हैं कि वह एक दुखद रात थी, ठीक है। ऐसे भी कह सकते हैं कि वह एक दुख भरी रात थी, कोई दिक्कत नहीं है। ऑल आवर वर्क, हमारी सारी मेहनत, फॉर नथिंग, बेकार हो गई, हमारी सारी मेहनत बेकार हो गई, अर्थात हमारी सारी मेहनत के बदले हमें कुछ भी नहीं मिला।
देयर्स नो वन, देयर्स अब कोई भी, नो वन ऐसा नहीं है, ऐसा अब कोई भी नहीं है, हु जो कैन कर सकता है, हेल्प सहायता अस हमारी, जो हमारी सहायता कर सके। देयर्स नो वन ऐसा कोई भी इंसान नहीं है, हु कैन हेल्प अस जो हमारी मदद कर सके। विल ऑल हम सभी को गो हंगरी भूखा रहना पड़ेगा, दिस ईयर इस साल, इस साल हम सभी को भूखा रहना पड़ेगा। ओरल कंप्रीहेंशन चेक है, कुछ प्रश्न हैं आपसे पूछे गए हैं तो इसकी चिंता मत करिए, पीडीएफ में सारे क्वेश्चन आंसर मिल जाएंगे आपको, ठीक है। चलिए बाकी आप खुद से प्रयास करना चाहें तो कर सकते हैं। चलिए अब क्या कहते हैं कि बट लेकिन, इन द हार्ट हृदय में या फिर दिलों में, ऑफ ऑल उन सभी के, लेकिन उन सभी के दिलों में, हु लिव्ड जो रहते थे, इन दैट उस सॉलिटरी एकांत या फिर अकेले हाउस घर में, जो उस अकेले घर में रहते थे, लेकिन उन सभी के दिलों में जो उस अकेले घर में रहते थे, इन द मिडल मध्य में, ऑफ द वैली घाटी के, जो घाटी के मध्य में सॉलिटरी हाउस उस एकांत या फिर उस अकेले घर में लिव्ड रहते थे, ठीक है। लेकिन उन सभी के दिलों में जो वैली घाटी के मिडल मध्य में, दैट उस सॉलिटरी एकांत या फिर अकेले हाउस मतलब मकान या फिर घर, मकान में या फिर घर में लिव्ड रहते थे। पूरा जोड़ दें अब। लेकिन उन सभी के दिलों में जो उस घाटी के मध्य में उस अकेले घर में रहते थे, there was a single hope एकमात्र आशा थी। देयर वाज थी आ एक सिंगल होप, होप मतलब उम्मीद या फिर आशा, तो सिंगल होप थी, एकमात्र आशा थी, केवल एकमात्र आशा थी, हेल्प सहायता फ्रॉम गॉड भगवान से, भगवान से सहायता या फिर भगवान से आशा, ठीक है। तो हेल्प लिखा है तो सहायता ही पढ़िए, हेल्प फ्रॉम गॉड भगवान से सहायता, कहते हैं ना जिसका कोई नहीं होता उसका भगवान होता है, ठीक है, वो चीज़ तो जोड़ लीजिए पूरा। लेकिन उन सभी के दिलों में जो उस घाटी के मध्य में उस अकेले घर में रहते थे, there was a single hope एकमात्र आशा थी, हेल्प फ्रॉम गॉड भगवान से सहायता, ठीक है। उन सभी के दिलों में ये उम्मीद थी कि भगवान उनकी सहायता जरूर करेंगे। डोंट बी सो अपसेट, इतने अपसेट मत हो, इतना मत घबराओ। डोंट बी सो अपसेट, इतना ज़्यादा मत घबराओ। इवन दो भले ही ऐसा लगता है, दिस सीम्स, दिस मतलब यहाँ, सीम्स मतलब प्रतीत हो रहा है, इवन दो भले ही दिस सीम्स ऐसा लग रहा है, भले ही ऐसा लग रहा है, लाइक अ टोटल लॉस कि सब कुछ लॉस हो गया है, कि सब कुछ समाप्त हो गया है।
डोंट बी सो अपसेट, इतना ज़्यादा मत घबराओ। इवन दो दिस सीम्स, भले ही ऐसा लग रहा है कि लाइक ए टोटल लॉस, कि सब कुछ बर्बाद हो गया है, भले ही ऐसा लग रहा है कि सब कुछ बर्बाद हो गया है, रिमेंबर याद रखो, नो वन डाइज, कोई भी नहीं मरता ऑफ हंगर, भूख से। याद रखो कि कोई भी भूख से नहीं मरता। दैट्स व्हाट, और यही देसे लोग कहते हैं, लोग यही कहते हैं, नो वन डाइज कि कोई नहीं मरता ऑफ हंगर, भूख से, कि कोई भी भूख से नहीं मरता। सब लोगों को आपने ये कहता सुना होगा, लोग कहते हैं ऐसा कि भगवान सबका पेट भरते हैं, कोई भी भूखा नहीं मरता, ठीक है। तो वो चीज़ वो अपने परिवार से भी कह रहे हैं सब लोग कि भैया मत डरो, कोई दिक्कत नहीं है, भले ही ऐसा लग रहा है कि सब बर्बाद हो गया, लेकिन टेंशन ना लो, सब चिल है, ठीक है। All through the night, all through पूरी की पूरी नाइट रात, यानी सारी रात या फिर पूरी रात, लेंचो लेंचो थॉट सोचता रहा। ओनली ऑफ his अपनी वन होप, एकमात्र आशा के बारे में। पूरी रात लेंचो अपनी एक आशा के बारे में सोचता रहा या फिर एक उम्मीद के बारे में सोचता रहा। और वो उम्मीद क्या थी? द हेल्प, सहायता ऑफ गॉड, भगवान की, भगवान की सहायता या फिर भगवान से सहायता की उम्मीद, ठीक है। हुज आइज, जिसकी आँखें, as he had been, as he जैसा कि हैड बीन इंस्ट्रक्टेड, उसको इंस्ट्रक्ट किया गया था, जैसा कि उसको बताया गया था, उसको बताया गया था कि भगवान की आँखें सब कुछ देखती हैं, भले ही वो बात आपके दिल में छुपी हो, फिर भी भगवान उस बात को जान लेते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हर बात आप मुंह से बोलकर भगवान को बताएं, आप मन में सोच लीजिए तो भी भगवान जान जाते हैं। तो वो चीज़ उसको बताई गई थी और वही चीज़ यहाँ पर लिखी गई है, कितने सुंदर तरीके से लिखी गई है। देखिए कि हुज आइज, जिसकी आंखें, as he had been instructed, जैसा कि उसको बताया गया था। तो आप इसको पहले साइलेंट कर लीजिए, हुज आइज से सीधा आ जाइए सी एवरीथिंग, जिसकी आंखें सी एवरीथिंग सब कुछ देखती हैं। As he had been instructed, इसका मतलब हो जाएगा कि ऐसा उसे बताया गया था या फिर जैसा कि उसे बताया गया था, उसको बताया गया था, अर्थात उसने किसी संत को ऐसी बातें कहता, कहते हुए सुना होगा। कोई बाबा आए होंगे उसके गांव में या फिर कहीं वो संत समाज में गया होगा और वहाँ पर उसने ऐसा सुना होगा कि भगवान की आंखें सब कुछ देखती हैं, ठीक है। सी एवरीथिंग, सब कुछ देखती हैं। इवन भले ही, व्हाट इज़ यह बात, डीप गहराई में छुपी हो, इन वंस कॉन्साइंस, वंस किसी व्यक्ति के कॉन्साइंस अंतर आत्मा की, ठीक है। भले ही यह बात किसी व्यक्ति की अंतर आत्मा की गहराई में छुपी हो, गॉड आइज, भगवान की आंखें, हुज आइज यानी भगवान की आंखें, सी एवरीथिंग सब कुछ देखती हैं। तो अब हम पूरा जोड़ देंगे एक सुंदर तरीके से, ठीक है। तो हेल्प फ्रॉम गॉड, भगवान की, भगवान से सहायता। As he had been instructed, जैसा कि उसको बताया गया था कि भगवान की आंखें सब कुछ देखती हैं, भले ही यह बात किसी व्यक्ति की अंतर आत्मा की गहराई में छुपी हो। ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ तक कि किसी व्यक्ति की अंतरात्मा की गहराई में कोई बात छुपी हो तो भी भगवान उस बात को जान लेते हैं। कौन चोर है, कौन राजा है, कौन मक्कार है, भगवान सब जानते हैं। आप बाहर से नाटक कर सकते हो कुछ और होने का, लेकिन आपकी अंतरात्मा में क्या है वो चीज़ ईश्वर जानते हैं। ठीक है, ऐसा उसको बताया गया था, उसने संत समाज में ऐसी बातें सुनी थी। सुंदर तरीके से समझ में आ गया। चलिए अब आप इसको रिवीजन कर लीजिएगा। Lencho was an ox, Lencho was था, एन ऑक्स एक बैल, लेंचो एक बैल था, ऑफ मैन एक व्यक्ति के रूप में, एक इंसान के रूप में लेंचो बैल था। अब इसका मतलब ये मत समझ लीजिएगा कि वो बैल था, हम बैल उस व्यक्ति को कहते हैं जो बहुत मेहनत करता हो, ठीक है, शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से नहीं। तो जो शारीरिक रूप से बहुत मेहनत करते हैं लोग उनको कहते हैं कि बैल है, चौबीस घंटा मेहनत करता रहता है। तो Lencho was an ox of a man, Lencho इंसान के रूप में एक बैल था। वर्किंग, और वो काम करता था, लाइक एन एनिमल, एक जानवर की तरह, इन द फील्ड, खेतों में, और वह खेतों में एक जानवर की तरह कड़ी मेहनत करता था। बट स्टिल, लेकिन फिर भी, ही न्यू, वो जानता था, हाउ टू राइट, लिखना, लेकिन फिर भी वो लिखना जानता था। कहने का मतलब है कि किसान वगैरह ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं होते, लेकिन यहाँ पर उसका एक गुण बताया जा रहा है कि वो पढ़ा लिखा था, उसको लिखना आता था। ठीक है, अब मेरी इस बात को बहुत ज़्यादा गंभीर तरीके से मत लीजिएगा कि किसान शिक्षित नहीं होते। ये कहानी तब की है जब बहुत पहले की बातें थी। ठीक है, अब के समय में तो आप शिक्षित होकर और सुंदर तरीके से खेती कर सकते हैं और ज़्यादा लाभ कमा सकते हैं। आज के समय में तो हर व्यक्ति शिक्षित है, लेकिन उस समय विशेष रूप से लेंचो की बात हो रही कि वो बहुत मेहनती व्यक्ति था, तो ज़्यादा पढ़ाई लिखाई पर उसने ध्यान नहीं दिया था, लेकिन फिर भी वो लिखना जानता था। तो बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं था, लेकिन फिर भी इतना पढ़ा लिखा था कि वो लिख पढ़ सकता था। ठीक है, तो but still he knew how to write, लेकिन फिर भी वो लिखना जानता था। The following Sunday, following Sunday अगले रविवार को, एज डे ब्रेक, सुबह सवेरे, एकदम सुबह सुबह, he began to write, he began उसने शुरू कर दिया, टू राइट लिखना, उसने लिखना शुरू कर दिया, लेटर एक पत्र, उसने एक पत्र लिखना शुरू कर दिया, विच जिसे ही हिमसेल्फ, जिसे वह स्वयं या फिर जिसे वह खुद, वुड कैरी लेकर गया, टू टाउन कस्बे में, जिसे वह खुद कस्बे में लेकर गया, एंड प्लेस और इस पत्र को डाल दिया, इन द मेल, मेल में, डाक में, और इस पत्र को डाक में डाल दिया। डाक एक लाल रंग का डब्बा होता था, ठीक है। आज के समय में भी पोस्ट ऑफिस के बाहर आपको ये लाल रंग का डब्बा दिख जाएगा, ठीक है। या फिर आप पिताजी से पूछिए, वो आपको सुंदर तरीके से समझा देंगे कि पहले जब डाक डाला जाता था तो एक लाल रंग के डब्बे में हम लोग लेकर लेकर जाते थे और अपना लेटर उसी डिब्बे में डाल देते थे, और फिर बाद में डाकघर के जो कर्मचारी होते थे वो उस डब्बे को खोलकर उसमें से आपका पत्र निकालते थे और जहाँ पहुँचाना होता था वहाँ पहुँचाते थे। पिताजी से पूछिए, वो सुंदर तरीके से आपको समझा देंगे, ठीक है। चलिए, इमेज में भी आपने देख लिया होगा लाल रंग का डब्बा, ठीक है। तो कहते कि इट वाज नथिंग, ये कुछ भी नहीं था, लेस कम, तो ये बिल्कुल कम नहीं था, देन अ लेटर एक पत्र से, टू गॉड भगवान को लिखे गए, तो वह भगवान को लिखे गए एक पत्र से लेस कम, नथिंग कुछ भी नहीं था। अर्थात वह भगवान को लिखे गए पत्र से कम कुछ भी नहीं था। इसका मतलब ये है कि वह एक भगवान को लिखा गया पत्र था, ठीक है, इसके अलावा कुछ भी नहीं था, ठीक है। तो अब हम आगे चल सकते हैं। अब उसने अपने पत्र में क्या लिखा था ये देखते हैं। तो उसने लिखा था गॉड भगवान, ही रॉट उसने लिखा, उसने लिखा गॉड भगवान या फिर परमात्मा, इफ यू यदि आप, डोंट हेल्प मदद नहीं करते, मी मेरी, यदि आप मेरी मदद नहीं करेंगे, माय फैमिली तो मेरा परिवार, एंड आई और मैं, विल गो हंग्री भूखे रहेंगे, दिस ईयर इस साल, तो मेरा परिवार और मैं इस साल भूखे रहेंगे। गॉड भगवान, ही ब्रॉट उसने लिखा, उसने लिखा भगवान if you don't help me यदि आप मेरी सहायता नहीं करोगे, my family and I will go hungry this year तो मेरे परिवार को और मुझे इस साल भूखा रहना पड़ेगा। आई नीड मुझे आवश्यकता है अ हंड्रेड पीसोस सौ पीसोस की। जैसे आप मांगते हैं ना पिताजी से कि पिताजी सौ रुपए दे दीजिए, उसी तरह से ये सौ पीसोस है, पीसोस भी एक मुद्रा का नाम है, ठीक है। तो मुझे सौ पीसोस की आवश्यकता है। In order to sow, sow मतलब होता है बुआई करना, तो बोने के लिए, माय फील्ड मेरे खेतों को, तो मुझे मेरे खेतों को बोने के लिए अगेन दोबारा या फिर फिर से, ठीक है, तो मुझे मेरे खेतों को फिर से बोने के लिए हंड्रेड पीसोस, सौ पीसोस की नीड आवश्यकता है। एंड टू लिव और जिंदा रहने के लिए, अनटिल तब तक जब तक कि द क्रॉप फसल कम्स तैयार नहीं हो जाती, तब तक जब तक कि फसल तैयार नहीं हो जाती, अर्थात तब तक जब तक कि फसल पक नहीं जाती। ठीक है, तो मुझे अपने खेतों को दोबारा बोने के लिए और तब तक जब तक कि फसल तैयार नहीं हो जाती जिंदा रहने के लिए हंड्रेड पीसोस, सौ पीसोस की नीड आवश्यकता है। ठीक है, तो मुझे सौ पीसोस की ज़रूरत है अपने खेतों को दोबारा बोने के लिए और तब तक जिंदा रहने के लिए जब तक कि फसल तैयार नहीं हो जाती या फिर जब तक कि फसल पक नहीं जाती। बिकॉज क्योंकि द हेल स्टॉर्म्स ओलों ने, क्योंकि ओलों ने या फिर क्योंकि ओलों की बरसात ने, डॉट डॉट डॉट। अब इसके आगे लेखक ने डॉट डॉट कर दिया क्योंकि हम सब ये बात जानते हैं कि ओलों की बरसात हुई थी और ओलों की बरसात की वजह से उसकी पूरी फसल बर्बाद हो गई थी। ठीक है, तो यही अपनी पूरी दुख भरी कहानी उसने सुंदर तरीके से उस पत्र में लिखी थी। चलिए ये हो गया। अब हम यहाँ पर देख रहे हैं ही ब्रॉट, उसने लिखा टू गॉड भगवान के लिए, ऑन द इन्वेलप लिफाफे पर। अब देखिए लिफाफा क्या है, सबसे ऊपर लिफाफा होता है जिस पर आपका नाम पता पूरी डिटेल्स लिखी होती है, और जब आप उस लिफाफे को फाड़ते हैं तब उस लिफाफे के अंदर से पत्र निकलता है। ठीक है, तो वो चीज़, तो ही ब्रॉट उसने लिखा टू गॉड भगवान के लिए, ऑन द इन्वेलप लिफाफे पर, उसने लिफाफे पर लिखा टू गॉड भगवान के लिए, अर्थात ये पत्र भगवान को पहुंचा दिया जाए। पुट द लेटर, उसने पत्र को रखा इनसाइड लिफाफे के अंदर, उसने पत्र को लिफाफे के अंदर रखा। एंड और स्टिल ट्रबल्ड अभी भी घबराया हुआ, वेंट टू टाउन कस्बे में गया, और अभी भी घबराया हुआ कस्बे में गया। At the post office, post office पहुंचकर, डाक घर पहुंचकर, ही प्लेस्ड अ स्टैम्प, उसने एक स्टैम्प प्लेस किया, उसने एक स्टैम्प लगाया ऑन द लेटर पत्र के ऊपर। पत्र को पोस्ट करने से पहले उसके ऊपर एक मोहर लगाई जाती है। ठीक है, तो वो चीज़, ही प्लेस्ड अ स्टैम्प, उसने एक स्टैम्प लगाया ऑन द लेटर पत्र के ऊपर। डाक घर पहुंचकर उसने पत्र पर एक स्टैम्प लगाई एंड ड्रॉप्ड, और इस पत्र को इट यानी इस पत्र को ड्रॉप्ड डाल दिया, और इस पत्र को डाल दिया into the mail box, mail box में। और इस पत्र को आप ऐसे भी कह सकते हैं कि इस लिफाफे को, ठीक है, और इस लिफाफे लिफाफे को मेल बॉक्स में ड्रॉप्ड डाल दिया।
तो he wrote to God on the envelope, उसने लिफाफे पर लिखा भगवान के लिए। पत्र को लिफाफे के अंदर रखा और अभी भी घबराया हुआ वेंट टू टाउन, कस्बे में गया। एट द पोस्ट ऑफिस, डाकघर पहुंचकर he placed a stamp on the letter, उसने पत्र पर एक स्टैंप लगाई and dropped it into the mail box, और इसे मेल बॉक्स में डाल दिया। चलिए अब हम आगे चलेंगे, ध्यान से समझिएगा। अगर कहीं पर भी दिक्कत होती है तो वीडियो को पॉज करिए, वीडियो को थोड़ा सा पीछे करिए, उस लाइन को फिर से अच्छे से समझिए और फिर आगे चलिए, ठीक है। आराम से पढ़िए, जितना पढ़िए ठोस पढ़िए ताकि दिक्कत कभी भी आपको ना आए। वन मतलब एक, ऑफ द एम्प्लॉयज़ कर्मचारियों में से, कर्मचारियों में से एक, तो कर्मचारियों में से एक हु वाज अ पोस्टमैन, जो पोस्टमैन था, जो डाकिया था, ठीक है। तो employees, one of the employees यानी सीधा सीधा कि डाकघर के वन ऑफ द एम्प्लॉयज़ कर्मचारियों में से एक, हु वाज अ पोस्टमैन जो एक डाकिया था, एंड आल्सो हेल्प्ड और आल्सो भी हेल्प्ड सहायता, और सहायता भी किया करता था एट द पोस्ट ऑफिस डाकघर में, और डाकघर में सहायता भी किया करता था। तो डाकघर के कर्मचारियों में से एक जो एक डाकिया था और डाकघर के कामों में सहायता भी किया करता था, वेंट टू हिज बॉस, अपने बॉस के पास गया। लाफिंग हर्टली, जब आप खुलकर हंसते हैं तो उसको बोलते हैं लाफिंग हर्टली, खुलकर हंसते हुए, खुलकर हंसते हुए वेंट टू हिज बॉस, अपने बॉस के पास गया, एंड शोड और दिखाया हिम अपने बॉस को, और उसने अपने बॉस को दिखाया द लेटर वह पत्र, टू गॉड भगवान के लिए, भगवान के लिए या फिर भगवान के नाम लिखे गए पत्र को अपने बॉस को दिखाया, ठीक है। पूरा जोड़ लीजिए। डाकघर के कर्मचारियों में से एक जो एक डाकिया था और डाकघर के कामों में मदद भी किया करता था, जोरों से हंसता हुआ अपने बॉस के पास गया और भगवान के नाम लिखे गए उस पत्र को उसने अपने बॉस को दिखाया। नेवर इन हिज कैरियर, अपनी पूरी नौकरी में, एज अ पोस्टमैन एक डाकिए के रूप में, एक डाकिए के रूप में इन हिज कैरियर अपनी पूरी नौकरी के दौरान, हैड ही नोन उसने नहीं जाना था या फिर उसने नहीं देखा था, दैट एड्रेस इस पते को।
तो एक डाकिए के रूप में अपनी पूरी नौकरी के दौरान उसने इस पते को नहीं देखा था। भाई किसी को नहीं पता भगवान कहाँ रहते हैं। कोई भी व्यक्ति भगवान तक आपका पत्र नहीं पहुँचा सकता, ना ही आप कोई नंबर डायल करके भगवान से बात कर सकते हैं। ठीक है, तो वो हंस रहा था कि आखिर ये कैसा व्यक्ति है जो भगवान के नाम पत्र लिख रहा है। The post master, post master a fat एक मोटा, एमिएबल, एमिएबल का मतलब होता है फ्रेंडली एंड प्लीजेंट, फ्रेंडली मतलब मैत्रीपूर्ण, प्लीजेंट मतलब खुश मिजाज या फिर सज्जन। तो जो पोस्ट मास्टर था वो एक मोटा मैत्रीपूर्ण सज्जन व्यक्ति था, एमिएबल था, यानी एमिएबल का मतलब वही फ्रेंडली एंड प्लीजेंट, मैत्रीपूर्ण सज्जन व्यक्ति था, या फिर ऐसे कह सकते हैं कि मैत्रीपूर्ण और खुश मिजाज व्यक्ति था। फेलो, फेलो का मतलब व्यक्ति, ठीक है, तो वो एक मैत्रीपूर्ण, ऐसे कहेंगे कि पोस्टमास्टर एक मोटा मैत्रीपूर्ण और सज्जन फेलो था, सज्जन व्यक्ति था। आल्सो वह भी broke out laughing, broke out laughing जोरों से हंस पड़ा, वह भी जोरों से हंस पड़ा, बट ऑलमोस्ट लेकिन इमीडिएटली, लेकिन तुरंत ही, ही टर्न्ड सीरियस, वह गंभीर हो गया। टर्न सीरियस, सीरियस मतलब गंभीर, लेकिन वह तुरंत ही गंभीर हो गया। एंड और टैपिंग, थप थपाते हुए, लोग आ जैसे आप कोई अच्छा काम करते हैं तो लोग आपकी पीठ थपथपाते हैं ना, शाबाशी देते हैं, उसी तरह से वो उस पत्र को थपथपा रहा है इस तरह से। टैपिंग थपथपाते हुए, द लेटर उस पत्र को, ऑन हिज डेस्क अपनी मेज पर, और उस पत्र को अपनी मेज पर थपथपाते हुए कमेंटेड उसने कहा। आल्सो ब्रोक आउट लाफिंग, वह भी जोरों से हंस पड़ा, बट ऑलमोस्ट इमीडिएटली लेकिन लगभग तुरंत ही, ही टर्न सीरियस वह गंभीर हो गया। And tapping the letter on his desk और उस पत्र को अपने मेज पर थपथपाते हुए कमेंटेड उसने कहा, व्हाट फेथ, व्हाट फेथ, क्या अद्भुत फेथ है, फेथ मतलब विश्वास, कैसा अद्भुत विश्वास है। आई विश, काश, मैं आशा करता हूँ, मतलब आई मतलब मैं, विश उम्मीद करता हूँ, विश कर रहा हूँ, यानी काश आई मुझ में भी हैड द फेथ विश्वास होता, काश मुझ में भी विश्वास होता, काश मुझ में भी आस्था होती, ऑफ अ मैन, इस व्यक्ति की तरह, हु जिसने रॉट लिखा है, दिस लेटर इस पत्र को, जिसने इस पत्र को लिखा है। आई विश, काश मुझ में भी ऐसा ही विश्वास होता, ऐसे पढ़िए इसको, काश मुझ में भी इस व्यक्ति की तरह विश्वास होता, हु रॉट दिस लेटर, जिसने इस पत्र को लिखा है। स्टार्टिंग अप, जो शुरू करना चाहता है, अ करस्पॉन्डेंस, एक पत्र व्यवहार, जो पत्र व्यवहार शुरू करना चाहता है, विथ गॉड, भगवान के साथ, ऐसे हो जाएगा स्टार्टिंग अप, जिसने शुरू किया है, अ कॉरेस्पॉन्डेंस विथ गॉड, जिसने भगवान के साथ पत्र व्यवहार शुरू किया है, अर्थात इसने भगवान के नाम पत्र लिख दिया है। इससे बड़ा विश्वास क्या हो सकता है, इससे बड़ा भोला व्यक्ति और कौन हो सकता है, ठीक है। अब देखिए, जब आप भगवान पर विश्वास करते हैं ना, तो विश्वास बहुत सुंदर चीज़ है। और अब ये इसका विश्वास कैसे पलट कर इसके सामने आएगा, ये आप अब आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो द मैन, उस काश मुझ में भी इस व्यक्ति की तरह विश्वास होता जिसने इस पत्र को लिखा है और ईश्वर के साथ या फिर भगवान के साथ पत्र व्यवहार शुरू किया है। सो इसीलिए in order not to shake, shake मतलब होता है डगमगाना, इन ऑर्डर नॉट टू ना डगमगा जाए, इसीलिए in order not to shake ना डगमगा जाए, इसीलिए ना डगमगा जाए द राइटर लेखक का अपोस्ट्रोफी एस जिसका मतलब होता है काकी के, तो लेखक का फेथ विश्वास में इन गॉड भगवान में, इसीलिए लेखक का विश्वास भगवान में in order not to shake ना डगमगा जाए। आप इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि सो का मतलब होता है इसीलिए, राइटर पत्र लेखक का गॉड भगवान पर फेथ विश्वास in order not to shake ना डगमगा जाए, ठीक है। जैसा आपको याद हो जाए, जैसा आपको सुंदर लगे पढ़ सकते हैं आप। इसीलिए पत्र लेखक का ईश्वर पर विश्वास ना डगमगा जाए, द पोस्ट मास्टर, पोस्ट मास्टर को came up with an idea, तो came up with an idea एक विचार आया, या फिर आप ऐसे कह सकते हैं कि पोस्ट मास्टर के दिमाग में एक विचार आया। आइडिया मतलब होता है विचार, केम अप मतलब आना, पोस्ट मास्टर डाकिए को, तो सॉरी पोस्ट मास्टर मतलब पोस्ट मास्टर, पोस्ट मास्टर को came up with an idea एक विचार आया, या फिर ऐसे कह सकते हैं कि पोस्ट मास्टर के दिमाग में एक विचार आया। वो विचार क्या था? आंसर द लेटर, पत्र का आंसर दिया जाए, पत्र का उत्तर दिया जाए, ठीक है। बट लेकिन व्हेन जब ही उसने ओपन खोला इट इस पत्र को, लेकिन जब उसने इस पत्र को खोला, इट वाज एविडेंट, एविडेंट मतलब स्पष्ट, तो ये स्पष्ट हो गया दैट टू आंसर की उत्तर देने के लिए, इट इस पत्र का, कि इस पत्र का उत्तर देने के लिए ही उसे नीडेड आवश्यकता थी, समथिंग मोर किसी और चीज़ की, उसे किसी और चीज़ की आवश्यकता थी देन गुडविल नेक भावना, इंक स्याही एंड पेपर और कागज। तो answer the letter but when he opened it, लेकिन जब उसने इस पत्र को खोला तो ये स्पष्ट हो गया कि इस पत्र का उत्तर देने के लिए उसे नेक भावना, स्याही और पेपर से भी ज़्यादा किसी और चीज़ की आवश्यकता थी। कोई दूसरी चीज़ क्या थी? पैसा। उसने पैसा भी मांगा था, ठीक है। चलिए अब क्या कहते हैं, आप यहाँ पर रिवीजन कर लीजिए, नहीं तो आप, हो सकता है आपको दिक्कत हो, ठीक है। मैं देखिए क्या कहता हूँ इसको। इसीलिए कहीं पत्र लेखक का विश्वास भगवान में ना डगमगा जाए, पोस्ट मास्टर के दिमाग में एक विचार आया, इस पत्र का उत्तर दिया जाए। लेकिन जब उसने इस पत्र को खोला तो ये स्पष्ट हो गया कि इस पत्र का उत्तर देने के लिए उसे नेक भावना, स्याही और कागज के अलावा भी किसी और चीज़ की आवश्यकता थी, ठीक है। बट लेकिन ही स्टक, वो अडिग था या फिर वो अडिग रहा टू हिज रिजोल्यूशन, अपने निश्चय पर, लेकिन वह अपने निश्चय पर अडिग रहा। उसने कहा था कि वो पत्र का उत्तर देगा, तो वो अपने विचार, जो उसने विचार किया था, उसके मन में जो विचार आया था, जो उसने निश्चय किया था, उस पर वो अडिग रहा। But he stuck to his resolution, लेकिन वह अपने निश्चय पर अडिग रहा। ही आस्क्ड, उसने मांगा, फॉर मनी, पैसे, उसने पैसे मांगे, फ्रॉम हिज एम्प्लॉयज, अपने कर्मचारियों से। उसने अपने कर्मचारियों से पैसे मांगे, या फिर इसको थोड़ा सा और सुंदर कह सकते हैं कि उसने अपने कर्मचारियों से पैसे देने के लिए कहा। ही हिमसेल्फ, उसने खुद, गेव दिया, पार्ट ऑफ, कुछ हिस्सा, हिज सैलरी, अपनी तनख्वाह का। उसने खुद अपनी तनख्वाह का कुछ हिस्सा दिया। एंड सेवरल फ्रेंड्स, और बहुत से मित्रों से, ऑफ हिज अपने, और अपने बहुत से मित्रों से, या फिर अपने अनेकों मित्रों से, वर ऑब्लाइज्ड टू गिव, देने के लिए कहा, समथिंग कुछ, कुछ देने के लिए कहा, और अपने बहुत से मित्रों से कुछ देने के लिए कहा। For an act of charity, for an act of charity का मतलब होता है दान के रूप में, ठीक है। और अपने बहुत से मित्रों से उसने दान के रूप में कुछ ना कुछ देने के लिए कहा, ठीक है।
तो he asked for money from his employees, उसने अपने कर्मचारियों से कुछ पैसे देने के लिए कहा। ठीक है, आप ऐसे ही पढ़ लीजिए कि उसने अपने कर्मचारियों से पैसे देने के लिए कहा। He himself, himself, uh, gave part of his salary, उसने खुद अपनी तनख्वाह का कुछ हिस्सा दिया और अपने अनेकों मित्रों से दान के रूप में कुछ ना कुछ देने के लिए अनुरोध किया। ठीक है, तो कुछ ना कुछ देने के लिए कहा। क्लियर हो गया। और अपने बहुत से मित्रों से या फिर और अपने अनेकों मित्रों से दान के रूप में कुछ ना कुछ देने के लिए कहा। इट वाज इम्पॉसिबल, ये असंभव था, फॉर हिम, उसके लिए, उसके लिए असंभव था, टुगेदर, टुगेदर इकट्ठा कर पाना, द हंड्रेड पीसोस, सौ पीसोस, लेकिन हंड्रेड पीसोस, सौ पीसोस गेदर टुगेदर इकट्ठा कर पाना, एक सौ पीसोस धन इकट्ठा कर पाना, it was impossible for him, उसके लिए असंभव था। सुंदर तरीके से हो गया, पूरा जुड़ गया। कि ऐसे भी कह सकते हैं कि लेकिन उसके लिए, फॉर हिम यहाँ पे है, लेकिन उसके लिए सौ पीसोस धन इकट्ठा कर पाना इम्पॉसिबल था, असंभव था। सो इसीलिए ही वाज एबल, वो योग्य हो सका, टू सेंड भेजने के, इसीलिए वो भेज सका द फार्मर किसान को, इसीलिए वह किसान को भेज सका only a little, only a little more, थोड़ा सा अधिक, देन हाफ, आधे से, इसीलिए वह किसान को आधे से थोड़ा सा अधिक धन ही सेंड भेज पाया। भाई आधा क्या है, सौ मांगा था उसने, सौ का आधा पचास, पचास से थोड़ा ज़्यादा यानी साठ या सत्तर, ठीक। लेकिन उसके लिए सौ पीसोस इकट्ठा कर पाना असंभव था, इसीलिए वह किसान को आधे से थोड़ा सा अधिक धन ही भेज सका। ही पुट, उसने रखा द मनी, पैसों को, इन एन इन्वलप, एक लिफाफे में, उसने पैसों को एक लिफाफे में रखा। एड्रेस टू लेंचो, इस लिफाफे पर लेंचो का पता लिखा। एंड विथ इट, और इन पैसों के साथ अ लेटर, एक पत्र भी कंटेनिंग रखा, और इन पैसों के साथ उसने एक पत्र भी रखा। ओनली अ सिंगल वर्ड, जिस पर केवल एक शब्द लिखा था, एज अ सिग्नेचर, हस्ताक्षर के रूप में, जिस पर हस्ताक्षर के रूप में केवल एक शब्द लिखा गया था, गॉड, भगवान। ठीक है, उस लेटर पर बड़े-बड़े अक्षरों में सिर्फ गॉड लिखा था और कुछ नहीं लिखा था। ठीक है, इसने तो अपनी राम कथा लिखी थी पूरी कि ओलों ने मेरी फसल बर्बाद कर दी, मैं भूखा मर जाऊंगा, लेकिन उस पत्र पर केवल लिखा था गॉड, भगवान। पूरा जोड़ लेंगे हम, फिर पढ़ेंगे। ठीक है, लेकिन उसके लिए सौ पीसोस इकट्ठा कर पाना असंभव था, इसीलिए वह किसान को आधे से थोड़ा सा अधिक धन ही भेज पाया। उसने इन पैसों को एक लिफाफे में रखा, इस लिफाफे पर लेंचो का पता लिखा और विथ इट और पैसों के साथ एक पत्र भी रखा जिस पर हस्ताक्षर के रूप में केवल एक शब्द लिखा था, गॉड, भगवान या फिर परमात्मा। द फॉलोइंग संडे, अगले संडे को, अगले रविवार को लेंचो, लेंचो केम आ गया अ बिट अर्लियर, थोड़ा सा जल्दी, देन यूजुअल, रोज की अपेक्षा या फिर रोज की तुलना में या फिर अन्य दिनों की तुलना में। द फॉलोइंग संडे, अगले रविवार को लेंचो देन यूजुअल, अन्य दिनों की तुलना में केम अ बिट अर्लियर, थोड़ा सा जल्दी आ गया। टू आस्क, यह पता लगाने के लिए, if there was a letter, कि क्या कोई पत्र आया है फॉर हिम, उसके लिए, कि क्या उसके लिए कोई पत्र आया था। द फॉलोइंग संडे, अगले रविवार को लेंचो अन्य दिनों की अपेक्षा केम अ बिट अर्लियर, थोड़ा सा जल्दी आ गया। टू आस्क, यह पता लगाने के लिए कि क्या उसके लिए कोई पत्र आया था। इट वाज द पोस्टमैन, डाकिए ने हिमसेल्फ खुद, डाकिए ने खुद, कौन सा डाकिया, वही जो हंसते हुए अपने बॉस के पास गया था। तो it was the postman himself, डाकिए ने खुद हैंडेड दिया द लेटर, वह पत्र टू हिम उसे, डाकिए ने खुद उसे वह पत्र दिया। While the post master, while जबकि द पोस्ट मास्टर, पोस्ट मास्टर, जबकि पोस्ट मास्टर एक्सपीरियंसिंग अनुभव कर रहा था द कंटेंटमेंट संतुष्टि का, जबकि पोस्ट मास्टर संतुष्टि का अनुभव कर रहा था ऑफ अ मैन, उस व्यक्ति की तरह हु हैज परफॉर्म्ड, जिसने किया है अ गुड डीड, कोई अच्छा काम। जबकि post master a good deed, एक अच्छा काम करने वाले व्यक्ति की तरह संतुष्टि का अनुभव कर रहा था। लुक्ड, वह भी देख रहा था, लुक्ड ऑन, वह भी देख रहा था फ्रॉम हिज ऑफिस, अपने दफ्तर से, और वह अपने दफ्तर से देख रहा था। ठीक है, पूरा जोड़ेंगे क्योंकि बहुत कंफ्यूजन होती है बच्चों को। अगले रविवार को लेंचो अन्य दिनों की अपेक्षा थोड़ा सा जल्दी आ गया ये पता लगाने के लिए कि क्या उसके लिए कोई पत्र आया था। डाकिए ने खुद उसे वह पत्र दिया, जबकि पोस्ट मास्टर एक अच्छा काम करने वाले व्यक्ति की ही तरह संतुष्टि का अनुभव कर रहा था और वह भी अपने दफ्तर से देख रहा था।
Lencho, Lencho showed not slightest surprise. Show मतलब दिखाना, जब आप किसी व्यक्ति को देख रहे हो और उसके चेहरे पर कोई भी भाव ना दिखे, ठीक है, तो वो चीज़ हो गई शोड, यानी कोई और व्यक्ति देख रहा है। तो लेंचो को कौन-कौन देख रहे थे? डाकिया देख रहा था, पोस्ट मास्टर देख रहा था, तो ठीक है। तो लेंचो शोड नॉट, लेंचो ने नहीं दिखाया, द स्लाइटेस्ट थोड़ा सा भी सरप्राइज, आश्चर्य, लेंचो ने थोड़ा सा भी आश्चर्य नहीं दिखाया, अर्थात लेंचो ने थोड़ी सी भी हैरानी प्रदर्शित नहीं की, या फिर लेंचो थोड़ा सा भी हैरान नहीं हुआ ऑन सीइंग द मनी, पैसों को देखकर। लेंचो पैसों को देखकर बिल्कुल भी हैरान नहीं हुआ। सच वाज हिज कॉन्फिडेंस, ऐसा उसका विश्वास था या फिर ऐसी उसकी आस्था थी, उसे विश्वास हो गया कि भगवान ने ही पैसे भेजे हैं, ठीक है। हम और आप होते तो एक बार कंफ्यूज हो जाते कि आखिर ये पैसे आ कहाँ से गए, लेकिन उसे विश्वास था कि भगवान ने ही पैसे भेजे हैं। सच वाज हिज कॉन्फिडेंस, ऐसी उसकी दृढ़ आस्था थी। बट ही बिकेम एंग्री, लेकिन वो एंग्री हो गया, लेकिन वो गुस्सा हो गया। व्हेन ही काउंटेड, जब उसने गिना द मनी, पैसों को, लेकिन जब उसने पैसों को गिना, ही बिकेम एंग्री, तो वो गुस्सा हो गया। God could not have made a mistake, God भगवान कुड नॉट हैव मेड, कर नहीं सकते अ मिस्टेक, गलती, भगवान गलती कर ही नहीं सकते। God could not have made a mistake, भगवान गलती कर ही नहीं सकते। नॉर और ना ही कुड ही हैव डिनाइड, वो मना कर सकते थे लेंचो, लेंचो को, और ना ही वो लेंचो को मना कर सकते थे what he had requested, what he had requested यानी उसकी प्रार्थना, और ना ही वो लेंचो की रिक्वेस्ट, लेंचो की प्रार्थना को स्वीकार करने से डिनाइड, मना कर सकते थे। ठीक है भाई, भगवान के पास तो बहुत पैसा है, वो थोड़ा सा सौ दो सौ पीसोस देने के लिए थोड़ी मना करेंगे लेंचो को। लेंचो ये सोच रहा है, ठीक है, कि इतना पैसा है भगवान के पास, वो मेरे सौ पीसोस देने से थोड़ी मना करेंगे मुझे, और ना ही वो गलती कर सकते हैं। अब ये गुस्सा क्यों हुआ? क्योंकि सौ पीसोस उसको नहीं मिले थे, आधे से थोड़ा ज़्यादा मिला था, ठीक है, ये कहा गया था, ठीक है, तो ये गुस्सा हो गया। God could not have made a mistake, भगवान गलती नहीं कर सकते, और ना ही वो लेंचो की प्रार्थना को स्वीकार करने से मना कर सकते थे। तो लेंचो को विश्वास हो गया कि भाई भगवान तो गलती नहीं कर सकते, लेकिन बीच में कोई लफड़ा हुआ है, कोई पंगा बीच में हुआ है। अब क्या होता है? इमीडिएटली, तुरंत ही, लेंचो, लेंचो वेंट अप गया टू द विंडो, खिड़की के पास, तुरंत ही लेंचो खिड़की पर गया, टू आस्क मांगने के लिए पेपर एंड इंक, कागज और स्याही मांगने के लिए। तुरंत ही लेंचो खिड़की पर कागज और स्याही मांगने के लिए गया। On the public writing table, public writing table आम जनता लेखन टेबल, पब्लिक आम जनता, राइटिंग लिखना यानी लेखन, टेबल टेबल मतलब टेबल, तो आम जनता की लेखन टेबल पर पोस्ट ऑफिस में टेबल लगी होती है, वहाँ पर बैठकर कोई भी व्यक्ति लिख सकता है, ठीक है, उस टेबल को कहते हैं आम जनता लेखन टेबल।
तो on the public writing table, आम जनता लेखन टेबल पर, ही स्टार्टेड, उसने स्टार्टेड शुरू किया, टू राइट लिखना। आम जनता लेखन टेबल पर उसने लिख, उसने लिखना शुरू किया। विथ मच ब्रिंकलिंग, ब्रिंकलिंग हो गई थी, सिकुड़ गई थी ऑफ his ब्रो, उसकी भौहें, उसकी भौहें सिकुड़ गई थी। जब आप कभी गुस्सा होते हैं तो आप अपनी भौहों को एकदम सिकोड़ लेते हैं, सामने वाला आपकी आंखें देखकर डर जाता है, ठीक है। तो उसी तरह से उसकी भौहें भी सिकुड़ गई थी, वो एकदम गुस्सा था, नाराज हो गया था। तो with much wrinkling of his brow, brow मतलब भौहें, ब्रिंकलिंग सिकुड़ गई थी, उसकी भौहें सिकुड़ गई थी। कॉस्ट, अब कॉस्ट, ये कॉज क्या था, कारण क्या था, बाय द एफर्ट, क्योंकि वो कोशिश कर रही थी। He had to make, make to express, प्रदर्शित करने का, हिज आइडियाज़ उसके विचारों को। तो हिज आइडियाज़ उसके विचारों को प्रदर्शित करने का एफर्ट, प्रयास करने की कॉस्ट वजह से, ठीक है। तो मच ब्रिंकलिंग हिज ब्रोस, उसकी भौहें सिकुड़ गई थी। तो हिज आइडियाज़ उसके विचारों को प्रदर्शित करने का प्रयास करने की वजह से उसकी भौहें सिकुड़ गई थी, ठीक है। व्हेन ही फिनिश्ड, जब उसने लिखना पूरा कर लिया या फिर जब उसने लिखना समाप्त कर लिया, ही वेंट तो वो गया, टू द विंडो खिड़की पर, तो वो खिड़की पर गया, टू बाई खरीदने के लिए स्टैम्प, एक स्टैम्प, तो वह स्टैम्प खरीदने के लिए खिड़की पर गया। विच ही जिसे उसने लिख्ड चाट कर, देन अफिक्स, अफिक मतलब होता है चिपकाना, जिसे उसने चाट कर चिपका दिया। कहाँ चिपका दिया? टू द इन्वेलप, लिफाफे पर, जिसे उसने चाट कर लिफाफे पर चिपका दिया। With a blow of his fist, blow of his fist अपनी हथेली से मारकर। तो ये पूरा ऐसे हो जाएगा कि जिसे उसने चाट कर अपनी हथेली से मारकर लिफाफे पर चिपका दिया, ठीक है। आप सरल और सटीक तरीके से इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि जिसे चाट कर उसने लिफाफे पर हथेली मारकर चिपका दिया, ठीक है। जैसे कोई फोटो हो आपके पास, आपको किसी पेपर पर चिपकानी है तो आप क्या करते हैं, थोड़ा सा उस पर गम लगाते हैं, ठीक है, और उस फोटो को पेपर पर चिपकाते हैं तो उस पर एक दो बार अपनी हथेली से मारते हैं। तो ठीक वही काम उसने भी किया। उसने क्या किया, उसने स्टैंप खरीदा और उस स्टैंप को उसने चाटा और फिर अपने लिफाफे पर चिपका दिया और फिर अपनी हथेली से भी दो तीन बार उसको टैप किया, यानी उसको अपनी हथेली से दो तीन बार मारा, ठीक है, ताकि वो स्टैंप अच्छे से चिपक जाए, ठीक है। तो ये पूरा पूरा सीधा सीधा ऐसे आप कह सकते हैं कि इस तरफ था कि he went to window to buy a stamp, वह एक स्टैम्प खरीदने के लिए खिड़की पर गया, which he licked and then affixed, जिसे उसने चाट कर और अपनी हथेली से मारकर इन्वलप लिफाफे पर अफिक्स्ड चिपका दिया, ठीक है, जिसे उसने चाट कर और अपनी हथेली से मारकर लिफाफे पर चिपका दिया। चलें आगे। ये चित्र आप देख सकते हैं, आपकी पुस्तक में भी है, ठीक है, आप अपनी पुस्तक में देख सकते हैं कि ये कैसे खिड़की पर गया है लिफाफा वगैरह लेकर, ठीक है। चलिए अब हम देखेंगे आगे। द मोमेंट, जिस क्षण, द लेटर वह पत्र, फेल गिरा into the mail box, mail box में, जिस क्षण वह पत्र मेल बॉक्स में गिरा, the post master, post master went गया, टू ओपन इट और इसे खोला। तो पोस्ट मास्टर इसे खोलने के लिए गया, ठीक है, देखिए पोस्ट मास्टर खुद गया। The post master went to open it, post master इसे खोलने के लिए गया। इट सैड, इट इस पत्र में, सैड लिखा था, इस पत्र में लिखा था, गॉड भगवान, ऑफ द मनी जो पैसे, दैट आई मैंने, आस्क्ड मांगे थे, फॉर आस्क्ड फॉर जो पैसे मैंने आपसे मांगे थे। गॉड भगवान, of the money that I asked for जो पैसे मैंने आपसे मांगे थे, ओनली सेवेंटी पीसोस उसमें से केवल सत्तर पीसोस रीच्ड मी मुझे मिले हैं, उसमें से केवल सत्तर पीसोस ही मुझे मिले हैं, ठीक है। ये पूछा जाता है, एक नंबर वाले प्रश्नों में ऐसा आ जाता है कि कितने पीसोस उसे मिले थे, तो याद रखिएगा कि सत्तर पीसोस, भूलिएगा मत इसको, ठीक है। ये कई बार बोर्ड एग्जाम में आ चुका है कि लेंचो को कितने पीसोस मिले थे। तो God of the money that I asked for, भगवान वह धन जो मैंने आपसे मांगा था, ओनली सेवेंटी पीसोस रीच्ड मी, उसमें से केवल सत्तर पीसोस ही मुझे मिले हैं। सेंड मी मुझे भेज दीजिए, द रेस्ट बाकी के पैसे, बाकी के पैसे भी मुझे भेज दीजिए, सिंस क्योंकि I need it very much, I need मुझे आवश्यकता है, इट इन पैसों की, वेरी मच बहुत ज़्यादा, क्योंकि मुझे इन पैसों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। बट लेकिन डोंट सेंड मत भेजिएगा, इट इन पैसों को, लेकिन इन पैसों को मत भेजिएगा, टू मी मुझे, थ्रू द मेल डाक से, लेकिन इन पैसों को मुझे डाक से मत भेजिएगा, बिकॉज क्योंकि द पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज़, क्योंकि डाकघर के जो एम्प्लॉय हैं, क्योंकि डाकघर के जो कर्मचारी हैं, आर बंच वो समूह हैं, ऑफ क्रूक्स ठगों का, वो ठगों का समूह है या फिर ठगों का टोला है या फिर चोर हैं, ठीक है। But don't send it to me, लेकिन बाकी पैसों को मुझे मत भेजिएगा, थ्रू द मेल डाक से, लेकिन बाकी पैसों को मुझे डाक से मत भेजिएगा, क्योंकि डाकघर के कर्मचारी ठगों का समूह है या फिर ठगों का टोला है या फिर चोर हैं।
लेंचो। लास्ट में उसने लिखा लेंचो। अब अगर आप अपनी किताब के सभी चैप्टर बहुत बारीकी से पढ़ना चाहते हैं, प्लस अपना पूरा ग्रामर पढ़ना चाहते हैं, प्लस आप चाहते हैं कि आपकी बुक के सभी क्वेश्चन आंसर और पूरी ग्रामर के नोट्स आपको मिल जाएं, तो ये सारी चीज़ें प्राप्त करने के लिए आप हमारा डिज़ायर पॉइंट ऐप डाउनलोड कर लीजिए। ऐप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे ही उस लिंक पर आप क्लिक करेंगे, वो लिंक आपको सीधा हमारे ऐप पर प्ले स्टोर पर ले जाएगा। प्ले स्टोर से आपको हमारा ऐप डाउनलोड कर लेना है अपने फ़ोन में, ऐप पर रजिस्ट्रेशन कर लेना है और ऐप पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। आप अच्छी तरह से बारीकी से मन लगाकर सभी चैप्टर्स को पढ़ सकेंगे, सारे नोट्स मिल जाएंगे और कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी। और हाँ, हमारा कॉन्टैक्ट नंबर भी आपको मिल जाएगा। अगर आपको कोई दिक्कत होगी तो आप हमसे कॉन्टैक्ट करके बात भी कर सकेंगे। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे लाभ ले सकें।